आप सभी का हमारे यउटूब चैनल में स्वागता है हम फिर से रेलेटेड कुछ कुछ पढ़ रहे थे से रेलेटेड कुछ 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 वह मुदर कुछ कुछ तो पास एफ ए बराबर B union C यह हमारे पास दिया हुआ है then हमें प्रूब करना है A minus B बराबर C intersection B dash यह हमें प्रूब करना है अब फिरस लेट हमने ले लिया X belongs to A minus B तो यह imply करेगा हमारे पास X belongs to A but X not belongs to B यह imply करेगा हमारे पास X belongs to A but X not belongs to B और फिरस दिया हुआ है हमारे पास A बराबर क्या है B union C है तो यहां से हम करेगा है X belongs to B union C but X not belongs to B तो फिरस यहां से करेगा है X belongs to B and X belongs to C बट X not belongs to B यह पने end नहीं है और है X belongs to B और X belongs to C but X not belongs to B जो X not belongs to B कह रहा है तो इसका मतलब है हमारे पास और X belongs to B और X belongs to C यानि अत्वा में है यह यहां तो X belongs to B से करना चाहिए और X belongs to C से करना चाहिए लेकिन साथ में ही करा है कि X not belongs to B तो यह हम कहेंगे X belongs to C बट X not belongs to B तो बट B से बलोंग नहीं करा तो कि किस से करेगा B डेस से करेगा X not belongs to C and X belongs to C तो इंप्लाइ कर गा है X belongs to C intersection B डेस तो यह हो गया X belongs to C intersection B डेस इस तरह से यह थोड़ा प्रूब हो जाती है